Hi welcome to this video इस वीडियो में हम कुछ कंस्ट्रक्शंस करेंगे। कंस्ट्रक्शन मतलब ज्योमेट्रिकल फिगर्स कंस्ट्रक्ट करेंगे। ठीक है तो लेट्स सी कि हम कैसे करते हैं। सो, यहाँ पे एक प्री रिक्विजिट है। ये चैप्टर करने से पहले you should have a good understanding of congruence of triangle जो कि चैप्टर सेवन है ncert का। ठीक है तो उसका लिंक चैप्टर सेवन की वीडियोस का लिंक डिस्क्रिप्शन में है। I suggest कि अगर तुम्हें वो चैप्टर में ज़्यादा कंफर्टेबल नहीं हो then first go through that chapter उसके बाद फिर वापस ये देखो, क्योंकि हम यहाँ पे कॉन्ग्रुएंस काफ़ी जगह यूज़ करेंगे, ठीक है, इस पूरे चैप्टर में। सो लेट्स गेट स्टार्टेड तो सबसे पहले हम बात करते हैं कि हमें क्या क्या चीज़ें चाहिए कंस्ट्रक्शन करने के लिए, ठीक है। तो एक चीज़ जो हमें चाहिए वो है प्रोटेक्टर सो ये हमारा प्रोटेक्टर है, इसको हम जैसे डी भी बोलते हैं, क्योंकि ये डी जैसी ही बनी हुई है शेप ठीक है। दूसरी चीज़ है हमारी कंपस, ठीक है? तो कंपस ऐसे होती है, यहाँ पे एक पॉइंटेड पार्ट होता है और यहाँ पे पेंसिल लगाने की जगह होती है, राइट? और एक ग्रेजुएटेड स्केल ग्रेजुएटेड स्केल का मतलब है जिसमें मार्किंग्स हैं, जिससे तुम मेजर कर सकते हो कि अच्छा ये चीज़ कितनी लंबी है यहाँ, तुम्हें कोई पर्टिकुलर लाइन की लेंथ करनी है तो ग्रेजुएटेड स्केल तुम्हें चाहिए। सो, ये तीन चीज़ें तुम्हें चाहिए। बट हम एक और चीज़ के बारे में बात करते हैं, वो होता है अनग्रेजुएटेड स्केल ठीक है? तो तुम्हें ये ऐसा नहीं है कि तुम्हें मार्केट में ढूँढने जाना है बट बेसिकली अनग्रेजुएटेड स्केल का मतलब है जिसमें सिंपली वो मार्किंग्स नहीं है, ठीक है? तो हम कई कंस्ट्रक्शन में अनग्रेजुएटेड स्केल ही यूज़ करेंगे। इसका मतलब है कि बेसिकली हम इसकी मार्किंग्स को यूज़ नहीं करेंगे। तो you will be using this only but ultimately हम ऐसे ट्रीट करेंगे कि जैसे हमारे पास ग्रेजुएटेड स्केल नहीं है मेजर नहीं कर सकते। तो हम इसको सिर्फ़ स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करने के लिए यूज़ करेंगे। ठीक है? नाउ प्रोटेक्टर तुम्हें पता है क्यों यूज़ होता है? प्रोटेक्टर बेसिकली एंगल मेजर करने के लिए यूज़ होता है राइट ये कितना डिग्री का एंगल है? जैसे टेन ट्वेंटी थर्टी फोर्टी नाइन्टी जितना भी तुम्हें एंगल का मेजर चाहिए तुम इस प्रोटेक्टर से ड्रॉ कर सकते हो राइट वैसे भी अगर कोई तुम्हें एंगल बनाया हुआ है तो तुम यहाँ पे डी रख के मेजर कर सकते हो प्रोटेक्टर रख के मेजर कर सकते हो कि अच्छा ये एग्जैक्टली कितना एंगल है। ठीक है? वैसे ही स्केल भी तुम्हें पता है सिंपली स्केल मेजर करने के लिए होता है। तो अगर तुम्हें लाइन बोलती जाए कि मुझे टेन सेंटीमीटर लंबी लाइन चाहिए तो तुम सीधा यहाँ से लेकर यहाँ तक ड्रॉ कर दोगे राइट ठीक है? तो वैसे कोई लाइन की तुम्हें लेंथ मेजर करनी हो तुम सिंपली स्केल रख के देख लोगे कितनी लेंथ है। ठीक है? सो ये तो हो गए हमारा स्केल और प्रोटेक्टर के बारे में। Now compass का क्या यूज़ है?
सो कंपास का एक्चुअली हमारी कंस्ट्रक्शन में बहुत ज़्यादा यूज़ है। अगर तुम सोचोगे तो लेट्स से कि अब मैं यहाँ पे तुम्हें कंपास तो मैं दिखा नहीं सकता, उसके लिए तो मुझे वीडियो बनानी पड़ेगी। बेसिकली मुझे वीडियो रिकॉर्डिंग करनी पड़ेगी अपनी। बट सो let's say कि जब भी मुझे ये पॉइंटेड पार्ट के बारे में बात करना होगा तो मैं ऐसे क्रॉस ड्रॉ करूँगा और इसके बारे में जब भी मुझे पेंसिल जब भी मुझे दिखानी होगी कि पेंसिल कहाँ मूव हो रही है तो मैं सिंपली डॉट्स में बात करूँगा, डॉट्स में या सिंपल आर्क में बात करूँगा। पर जहाँ पे पॉइंटेड पार्ट होगा वहाँ पे मैं क्रॉस ड्रॉ कर दूँगा, तो तुम्हें पता लग जाएगा कि यहाँ पे पॉइंटेड पार्ट है। तो जब भी मैं कहूँगा कि कंपास को यहाँ पे रखना है तो मतलब इस पॉइंटेड पार्ट को हमें वहाँ पे रखना है, तो ठीक है, क्योंकि इसको जहाँ भी रखेंगे फिर इसको इससे हम ड्रॉ करते हैं पेंसिल से, राइट। सो लेट्स से कि मैं यहाँ पे इस कंपास को रखता हूँ, इस पॉइंटेड पार्ट को, ठीक है, और इसको कुछ खोल लेता हूँ मैं, लेट्स से इतनी खुली हुई है, ठीक है। तो अब मैंने यहाँ पे इसको कंपास को रखा और मैंने ऐसे जहाँ जहाँ पे भी वो जा रही थी पेंसिल, मैंने ड्रॉ करना शुरू कर दिया। तो अब मैं इसको गोल गोल घुमाता रहूँगा तो क्या बन जाएगा मेरा, बताओ, सर्कल बन जाएगा मेरा। ड्रॉ करके देखो खुद। तो बेसिकली मेरा सर्कल बन जाएगा। सर्कल क्यों बन जाएगा, एक तो सिंपली सर्कल की डेफिनेशन क्या होती है कि circle is a collection of all the points जो एक पॉइंट से एक पर्टिकुलर डिस्टेंस पे हैं। मतलब लेट्स से ये हमारा पॉइंट है, तो हम देख रहे हैं ये सारे पॉइंट जो हैं, चाहे ये पॉइंट है, चाहे ये पॉइंट है, चाहे ये पॉइंट है, चाहे कोई भी पॉइंट ले लो इस पूरे फिगर पे, ये सारे इससे इस सेंटर पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे है, राइट। क्योंकि हमने जितनी कंपास खोली थी, ये इतनी खोली थी, इतने डिस्टेंस पे है सारे पॉइंट्स, तो ये हमारा सर्कल बन गया, ठीक है। और सारे जो पॉइंट्स हैं इस सेंटर वाले पॉइंट्स हैं हमारे इक्वल डिस्टेंस पे हैं, ठीक है। तो मेन जो कंपास का यूज़ है वो यही है कि हम कंपास से सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं, सर्कल ड्रॉ कर सकते हैं, या फिर जैसे हमने यहाँ पे रखी तो ज़रूरी नहीं हमें पूरा सर्कल ड्रॉ करना है, हम एक सर्कल का पार्ट भी ड्रॉ कर सकते हैं, राइट। तो सर्कल का एक पार्ट ड्रॉ करने का क्या मतलब है कि हमें ये पता है कि ये जो सारे पॉइंट्स हैं सर्कल के, राइट, ये सारे इक्विडिस्टेंट होंगे, सब इक्वल डिस्टेंस पे होंगे एक पर्टिकुलर पॉइंट से जो कि सेंटर होगा, जहाँ पे मैंने ये जो पॉइंटेड पार्ट है, जो क्रॉस है, वहाँ पे जो रखा होगा मैंने, राइट। तो इसका मतलब ये है कि ये वाला जो पार्ट है, ये जो लाइन है, ये इस लाइन के इक्वल होगी, वैसे ये लाइन भी इक्वल होगी। तो यहाँ इस पूरी आर्क में मैं जो भी लाइन, जो भी पॉइंट ले लूँ, उस पॉइंट को मैं इस पॉइंट से जोड़ दूँ, इसको सेंटर बोल लेते हैं, तो वो इक्वल होंगे, राइट। सब रेडियस होगा और रेडियस कितना होगा, जितना मैंने ये कंपास खोली थी, राइट।
ठीक है, तो मेन यूज़ जो कंपास का है वो यही है, बट कंपास हमारी बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, जो कि हमें अभी धीरे धीरे पता लगेगा। ठीक है, तो जैसे अगर मैं तुम्हें बोलता हूँ कि मुझे एक पॉइंट से दो इक्वल लाइंस ड्रॉ करके बताओ, तो तुम्हारे पास सिर्फ कंपास है और एक अनग्रेजुएटेड स्केल है। ठीक है, तो अनग्रेजुएटेड मतलब तुम मेजर नहीं कर सकते, तुम ये नहीं कहोगे चलो मैं यहाँ से पाँच सेंटीमीटर खींच लेता हूँ, यहाँ से पाँच सेंटीमीटर खींच लेता हूँ, ऐसा नहीं कर सकते तुम, क्योंकि वो अनग्रेजुएटेड है, उस पर कोई मार्किंग नहीं है। ठीक है, तो तुम कंपास की हेल्प से कर सकते हो। दो इक्वल लाइंस कह रहा हूँ मैं तुम्हें, मैं यानी कुछ पर्टिकुलर लेंथ नहीं बताई, तुम कर सकते हो। तुम कंपास को खोलो जितना मर्जी, उसको यहाँ पे रखो, ठीक है, और फिर तुम ऐसे जब आर्क ड्रॉ करोगे, कहीं पे भी आर्क ड्रॉ कर लो, ठीक है, तो यहाँ से इस पूरी आर्क में कोई भी पॉइंट लेके इससे कनेक्ट कर लो और कोई भी और पॉइंट लेके वापस कनेक्ट कर लो, तो ये दोनों जो लाइंस होंगी ये इक्वल होंगे आपस में, राइट। तो मैंने तुम्हें बोला था कि एक पॉइंट से दो इक्वल लाइंस बना दो, तो मैंने बना दी। ठीक है, क्लैरिटी है। Now let's say मैं तुम्हें एक लाइन दे देता हूँ, ये मैं तुम्हें लाइन दे दी और तुम्हें बोलता हूँ कि इस लाइन में इस पॉइंट को मैं रेफर कर रहा हूँ, लेट से ये दो पॉइंट्स हैं ए बी, और मैं तुम्हें कह रहा हूँ कि दो लाइंस ड्रॉ करो बी से, एक एक ए बी के ऊपर हो और एक ए बी के नीचे हो, पर वो दोनों लाइंस आपस में इक्वल होनी चाहिए। तुम कर सकते हो, तुम यहाँ पे कंपास रखोगे, तुम जितनी मर्जी खोल लो कंपास, कोई फर्क नहीं पड़ता, मुझे बस इक्वल लाइन्स चाहिए। ठीक है, तुम यहाँ पे कंपास रखोगे और तुमने ऐसे कोई आर्क बना दी, अब तुम्हें पता है कि ये यहाँ से और तुमने यहाँ से कनेक्ट कर ली। अब उतनी ही तुमने कंपास खोली रखी, तुमने चेंज नहीं करी कंपास जितनी पहले खुली हुई थी, और तुमने यहाँ पे आके उसी आर्क को कंटिन्यू करा। तुम यहाँ तो पूरा सर्कल बना सकते हो, ठीक है, बट बेसिकली अब तुम्हें जो आर्क बनानी है वो ए बी के नीचे वाली साइड पे बनानी है, और तुमने यहाँ पे किसी पॉइंट को बी से कनेक्ट कर दिया, तो तुम्हें पता है कि ये और ये आपस में इक्वल होंगी, राइट, क्योंकि अल्टीमेटली तुमने कंपास जो है सेम ही खोली हुई है और ये सब सर्कल ही बन रहा है और ये हमारा सेंटर है। एक्चुअली ये सर्कल लग नहीं रहा ना, but you get the point right, कि बेसिकली अगर मैं यहाँ से रख के कंपास खोल के बनाता हूँ तो यहाँ पे जितना यहाँ पे जितना मेरी लेंथ बनेगी लाइन की, उतनी ही लेंथ मेरी यहाँ पे बनेगी अगर मैं उन पॉइंट्स को कनेक्ट कर देता हूँ, ठीक है। Now, now let me just delete this. So अभी तक तुमने क्या कर ली है, एक पॉइंट से दो इक्वल लाइंस ड्रॉ कर ली हैं और एक लाइन के अपोजिट साइड्स में तुमने इक्वल लाइंस ड्रॉ कर ली हैं, ठीक है। नाउ मैं तुम्हें लाइन दे रहा हूँ ए बी और मैं तुम्हें कह रहा हूँ कोई मुझे ऐसा पॉइंट ढूंढ के बताओ जो ए और बी से इक्वी डिस्टेंट पे है, मतलब जितना डिस्टेंस उसका ए से है उतना ही डिस्टेंस उसका बी से है। तो वो कैसे करोगे? सोचो, थोड़ा बहुत खुद ट्राई करो इसको। जितना खुद करोगे उतना तुम्हारा दिमाग बढ़ेगा, उतने तुम्हारे कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होंगे। तो बेसिकली अब क्या कर सकते हैं हम, हमें एक पॉइंट चाहिए जो ए और बी से इक्वल डिस्टेंस पे है, राइट। सो लेट्स से मैंने कुछ कंपास को खोला, इसको जितना मर्जी खोल लो, थोड़ा बड़ा ही लंबा ही खोलना। सो, मैंने क्या करा, यहाँ पे एक आर्क ड्रा कर दी उससे विद बी एस सेंटर, ठीक है। लेट्स से मेरी आर्क ऐसे बन गई। सो, ये अब सारे जो पॉइंट्स हैं इस आर्क के ऊपर ये बी से इक्वल डिस्टेंस पे हैं, राइट। नाउ उतने ही कंपास खुली रहे और तुम वो उसको रखो ए के ऊपर, ठीक है। अब तुम ए से एक आर्क ड्रा करो, लेट्स से वो आर्क ऐसे जाती है, ठीक है। नाउ इस पॉइंट, जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है इनके आर्क का, इसमें कुछ खास है, सोचो। तो ये पॉइंट खास है क्योंकि जितना डिस्टेंस इसका ए से है उतना ही डिस्टेंस इसका बी से है, राइट। क्योंकि हमने जो कंपास थी उतनी खुली हुई थी, तो ये जो सारे पॉइंट्स हैं इनका डिस्टेंस ए से सेम था, इन सारे पॉइंट्स का बी से डिस्टेंस सेम था, तो जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उसका ए से और बी से डिस्टेंस सेम है। क्लियर है? तो नाउ वी कैन सी, अगर मैं अब इस पॉइंट को सी बोल देता हूँ, मैं देख सकता हूँ कि अब जो मेरा ए बी सी ट्राइंगल है आइसोसेलेस बन गया, जिसमें A C is equal to C B है, ठीक है। तो कोई मुझे एक लाइन सेगमेंट दे या कोई लाइन सेगमेंट ना भी दे, कोई सिंपली मुझे बोल दे कि मुझे आइसोसेलेस ट्राइंगल बना के दिखाओ, तो तुम कोई भी एक लाइन सेगमेंट ले लो, उसके ऊपर कंपास खोलो, यहाँ पे रखो कंपास को, यहाँ से एक आर्क ड्रॉ करो, फिर यहाँ पे रखो कंपास को, फिर यहाँ से एक आर्क ड्रॉ करो, ठीक है। फिर ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आएगा ये इन दोनों पॉइंट से इक्वल डिस्टेंस पे होगा, तो तुम इनको कनेक्ट कर दोगे, तो ये साइड तुम्हारी इस साइड से इक्वल हो जाएगी। तो लेट से मैं इसको ए बी सी बोल देता हूँ। सो अब ये ए सी बी जो है मेरा आइसोसेलेस ट्रायंगल हो जाएगा, जिसमें A C is equal to C B है, राइट। तो तुम आइसोसेलेस ट्रायंगल अब आराम से बना सकते हो, ठीक है। अब तुम्हें मैं एक नया चैलेंज देता हूँ, मैं तुम्हें कहता हूँ अच्छा आइसोसेलेस ट्रायंगल तुमने बना लिया, अब इक्विलेटरल ट्रायंगल बना के दिखाओ। सो इक्विलेटरल ट्रायंगल क्या होता है, जिसमें तीनों साइड्स इक्वल होती हैं, राइट। सो वो कैसे बनाओगे, सोचो।